उदर उन्नाव से आज एक बहुत दर्दनाख खबर सामने आई जब बिहार से दिल्ली आ रही बस हाइवे पर हाथसे का शुकार हो गए एसासी में 18 लोगों की दर्दनाख मौत हो गए देखें रिपोर्ट हाइवे पर दोड़ी मौत की बस सुभह सुभह जब लोग नीन के आगोश में थे तो नाव के हाइवे पर कुछ लोगों के लिए काल दोड़ रहा था विहार के शिवहर से एक डबल डेकर बस दिल्ली की तरफ आ रही थी सुभह का वक्त था तो बस में यादरी भी गहरी नीन में थे लेकिन उन में से कुछ लोगों को क्या पता था कि वो अपने अंतिम्त सफर पर निकले हैं उन्नाव के लखनव आगरा एक्स्प्रेस वे पर ये हादसा हुआ हादसे के पीछे ओवर्टेक को वजह माना जा रहा है डबल डेकर बस तेज रफ्तार में दोड रही थी उसके आगे एक दूद का टेंकर भी चल लहा था बस के ड्राइवर ने टेंकर को ओवर्टेक करने की कोशिस की कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ड्राइवर को जबकी भी आ रही थी कंटेनर को ओवर टेक करने की कोशिस में गाली का संतूलन बिगड़ गया और बस की कंटेनर के साथ जोरदार टककर हो गई हादसा इतना फैंकर था कि बस के तो परखचे ही उड़ गए टेंकर भी बुरी तरह चतिगरस्त हो गया ये भी कहा जा रहा है कि टककर लगते ही बस पल्टी खाई टककर की आवाज दूर तक सुनी गई सुभह करीब सबा पांच बजे ये हादसा हुआ मौके पर चीख पुकार मच गई कई लोगों की आवाज तो शोर के साथ ही दब गई हादसे की जो तस्वीरे सामने आई वो रूख का पाने वाली है इसके बाद तो हाईवे पर अफरा तफरी का माहोल था कई लोग इस हादसे में अपनी जान गवा चुके थे वही कुछ यात्रियों को तुरंत मदद की ज़रूरत थी राहत बचाओ की टीम मौके पर पहुँची सामने जो मंजर देखा उससे सभी लोग सिहर गए लाशों का अमबार लगा था आला अधिकारी भी मौके पर पहुँचे लोगों की मदद से पुलिस खायलों का अस्पता ले गई कई लोग दम तोड़ चुके थे मिर्थकों में 14 पुरुष, 3 महिलाए और एक बच्चा शामिल है मिर्थकों में ज्यादतर बिहार के मोतिहारी के रहने वाले बताए जा रहे हैं खायलों में से 5 लोगों को लखनों के ट्रॉमसेंटर रेफर किया गया तो एक दम से आवाज आई हाथसे में मारे गए लोगों के परिजनों को पुर्धानमंतरी रहत गोश्ट से दो दो लाख रुपई की अनुगरह राशी देने की घोश्टना की है जबकि खायलों को 50-50,000 रुपई दिये जाएंगे PM का पोस्ट भी सामने आया है इसमें लिखा है उन्नाओं में हुई सरक दुरघटना अत्यंत पीड़ा दायक है इसमें जिन लोगों ने अपनों को खोया उनके पृति मेरी सम्वेदनाए इश्वर उन्हें इस कठिन समय में संबल प्रदान करे इसके साथ ही मैं घायलों के जल्द ठीक होने की काम न करता हूँ CM योगी ने भी हादसे पर गहरा शोक चताया है मिर्थकों के परिजनों को सांतुना दी है घायलों के उचित इलाज कराने के निर्देश दिये है ये बात भी सामने आ रही है कि बस के कागजों में मिला पता फर्जी निकला है बस महोबा के किसान के नाम पर रजिस्टर्ड है जबकि दिल्ली से इस बस का संचालन हो रहा था जाच में बस का पर्मिट और बीमा भी नहीं मिला है पुलिस हाथसे की जाच परताल कर रही है हाथसे के पीछे बड़ी लापरवाही सामने आई है और उसका नतीजा ये हुआ कि कई घरों ने अपने सदस्यों को खो दिया उनना उसे न्यूज एटीन के लिए अरुज कुपता की रिपॉर्ट और इन्ली तमाम खबरों के साथ लागता के खिबात में आज के लिए फिलालेत लाएंगे अबर जारी है आप बने रमार साथ